हैं कक्षा आठ हिंदी वसंत बुक से पाठ पाँच, चिट्ठियों की अनूठी दुनिया पाठ के सारांश को। तो चलिए इसको देख लेते हैं। इस लेख में लेखक ने चिट्ठियों की अनूठी दुनिया के बारे में वर्णन कर यह बताना चाहा है कि भले ही संचार साधनों में दिन प्रतिदिन वृद्धि हो रही है, लेकिन चिट्ठियों की दुनिया निराली है। फैक्स, एसएमएस, दूरभाष, ईमेल कितना भी अपना प्रभुत्व जमा लें, लेकिन चिट्ठियाँ सर्वश्रेष्ठ थीं और रहेंगी। मानव सभ्यता के विकास में पत्रों ने विशेष भूमिका निभाई है। पत्र मनुष्य के लिए संदेश व प्रेरक दोनों रूपों में कार्य करते हैं। पत्र को उर्दू में खत, संस्कृत में पत्र, कन्नड़ में कागद, तेलुगु में उत्तरम, जाबू और लेख तथा तमिल में कड़िद कहा जाता है। और हाँ बच्चों, इंग्लिश में इसे लेटर कहा जाता है। दुनिया भर में प्रतिदिन करोड़ों पत्र एक से दूसरे स्थान पर पहुँचते हैं। पत्र यादों को सहेज कर रखते हैं। भारत में पत्र संस्कृति विकसित करने हेतु स्कूल के पाठ्यक्रम में पत्र लेखन को स्थान दिया गया है। विश्व डाक संघ विभाग ने तो सन 1972 में 1972 में 16 वर्ष से कम आयु के बच्चों हेतु पत्र लेखन प्रतियोगिताओं का आयोजन करता है। पत्र मनुष्य के लिए धरोहर का कार्य करते हैं। आज भी देश में ऐसे कितने ही लोग हैं जो पत्रों को सहेज कर रखते हैं। बड़े बड़े लेखक, पत्रकार, उद्यमी, कवि, प्रशासक, संन्यासी या किसान आदि की पत्र रचनाएँ तो अपने आप में अनुसंधान का विषय हैं। अर्थात यदि इन पत्रों का विश्लेषण किया जाए तो कितने ही रहस्य हमारे सामने खुल जाएंगे। जवाहरलाल नेहरू द्वारा इंदिरा को लिखे गए पत्र आज भी महत्वपूर्ण हैं। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के पत्र काफ़ी उपयोगी हैं। संग्रहालयों में विशेष लोगों के पत्रों को संकलित करके भी रखा जाता है। लोग तो पत्रों को सहेजने के लिए इन्हें फ्रेम करके भी रख लेते हैं। पत्रों को संकलित करने का कार्य सर्वप्रथम मंगल मूर्ति जी ने किया था। 200 पत्र बच्चन के नाम, निराला के पत्र, हमको लिखे हुए कहाँ एवं पत्रों के आईने में दयानंद सरस्वती संकलित होकर ही जनता तक पहुँचे हैं। पत्र लेखन की कला का विकास मानव सभ्यता के विकास के रूप में देखा जा सकता है। सभ्यता के साथ साथ पत्र लेखन कला का भी विकास हुआ। पहले हर कार्य पत्र लेकर जाते थे और सूचना का आदान प्रदान करते थे। यह कार्य अधिक दूरी के कारण घोड़े दौड़ाकर किया जाता था। इसके बाद पहिए का विकास हुआ। रेल डाक विभाग ने क्रांतिकारी परिवर्तन ला दिया। रेलों के चलते तेज गति से संदेश पहुंचाए जाने लगे।
अब यह कार्य हवाई जहाज़ के माध्यम से किया जाने लगा। विदेशी पत्र भी हवाई मार्ग से भेजे जा रहे हैं। पाठ्यक्रमों में भी पत्र लेखन अनिवार्य विषय बना हुआ है। पत्रों की दुनिया निराली होती है। पत्रों से जो सूचनाएं मिलती हैं उन्हें पढ़कर रिकॉर्ड के रूप में व्यक्ति उन पत्रों को संभाल कर सहेज कर रख लेता है। ये पत्र विरासत में आने वाली पीढ़ी को मिलते हैं। इन पत्रों में पत्रकार के पत्र, व्यावसायिक पत्र, कवि, प्रशासन, किसान, पशुपालन, बागबानी से संबंधित हर तरह का विवरण स्पष्ट होता है। इसकी तुलना में एसएमएस में ऐसी कोई स्पष्टता, विस्तार, आंकड़ा तथा स्थायित्व तो नहीं होता। इस तरह पत्र धरोहर हो सकते हैं। भारत में पत्रों का विकास आज़ादी के बाद ज़्यादा हुआ। शहरी इलाके, झोपड़पट्टी, घने जंगलों में बसे गांव, बर्फीले इलाके, समुद्र तट या रेगिस्तान, हर जगह पत्र पहुंचाए लाए जाते हैं। डाक विभाग न केवल पत्र लाता है बल्कि मनी ऑर्डर भी लेकर आता है। चाहे कोई भी इलाका हो, जहां लोग बसते हैं वहां डाक व्यवस्था अवश्य पहुंच गई है। यह लोगों को पत्र व धन पहुंचाकर खुशियां प्रदान करता है। यह जो लेख है ये लिखा गया है अरविंद कुमार सिंह जी द्वारा। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर देना, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching. बहुत जल्द मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then bye.